Hey everyone, this is Sudakshan Tiwari and welcome back in my YouTube channel. So, आज की वीडियो अनबॉक्सिंग कम, रिव्यू कम, सजेशन वीडियो होने वाली है. तो बिना टाइम वेस्ट किया वीडियो स्टार्ट करते हैं. So, friends, अगर आप एक यूटूबर हैं या आप एक एजुकेटर हैं, तो आपको पता होगा कि जितनी अच्छी आपकी वीडियो की क्वालिटी होनी चाहिए, उतनी ही अच्छी आपकी ओडियो क्वालिटी होनी चाहिए. तो अगर मैं एक beginners की बात करती हूँ तो start में किसी beginner के लिए इतनी सारी चीजें महगे दाम वाली effort करना एक tough task होता है तो आज हम एक ऐसे microphone की बात कर रहे हैं जो beginners के लिए बहुत ही useful है और budget friendly है ये बोया का omnidirectional microphone है जो की मैंने flip card से purchase किया है 570 रूपीज में तो I think 570 रूपीज किसी भी beginner के लिए जो YouTube channel पे है या education field में है उनके लिए बहुत best है तो चलते हैं और इसके unboxing करते हैं तो फ्रेंस ये बोया का mic है जो की मैंने बहुत ही ज्यादा R&D करने के बाद flip card से मगाया था तो इसे open करते हैं इसका model number है BY-M1 ठीक आप इसे side में वह करेंगे तो आप पता चलेगा इसमें लिखा हुआ है कि ये smartphone के लिए DSLR के लिए इस सब के लिए audio recording के लिए बहुत best है ठीक आगे कुछ features इसमें दिये हुए है कि low handling इसमें noise है प्लेस आरियल 44 बैक्टरी देता है ओम का windy screen देता है एप वन बाई पोर एडाप्टर है ठीक तो इसे open करते हैं और आगे इसका देखते हैं माइक टेस्ट करते हैं फिर तो ये इसका manual है साइड में रखते हैं पाउच दिया है जिसमें हमारा माइक है ये 3.5 mm का jack दिया हुआ है प्लस ये adapter है जिस पे बैक्टरी हमारी attach होएगी और एक बहुत ही अच्छी लंबी सी wire दिया हुआ है जिसमें आपको ऐसा कोई issue नहीं है कि यार कितना दूर से हमें क्या कैसे हमारा camera रखा हुआ है प्लस इसमें switch भी दिया हुआ है अगर आप camera से record कर रहे हैं तो आप इसे उपर की ओर करेंगे और अगर आप smartphone से recording कर रहे हैं तो आपको ये नीचे side होगा ठीक दूसरा ये जो एक और jack दिया हुआ है वो 1.8 mm का दिया हुआ है प्लस ये हमारी LR44 वैक्टरी है जो हमारी माइक पे attach होएगी ये sponge है जो ये हमारा microphone है ये इस पे जाएगा प्लस ये हमें एक clip दिया हुआ है तो चलते हैं और पहले तो बैक्टरी इसकी attach करते हैं बैक्टरी अटेच करने के लिए यहां पे एक opening दे रखा है जिसे हम open करेंगे और यहां पे हमारी बैक्टरी अटेच होगी ये अपनी बैक्टरी जो है attach हो चुकी है attach करने के बाद हम इसे जस्ट बन कर देंगे अब जो हमारा sponge है ये sponge हमें इसे microphone पे attach करना है ये हमारा sponge भी attach हो चुका है अब भी जो इसमें clip दे रखी है इस clip को हमें इसकी neck पे attach करना है ठीक ये हमारा attach हो गया चलते हैं और एक बार mic को test कर लेते हैं इसके पहले आप जो भी recording सुन पा रहे थे वह ये फोन की थी तो भी आपको difference समझ में आ रहा होगा तो मैं इसको highly recommend करूंगी for beginners क्योंकि ये budget friendly है सु आज की वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो से related कोई query है तो आप मुझे comment कर सकते हैं mail कर सकते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो like करें subscribe करें और share करें मिलते हैं next video में तब तक के लिए thank you हुआ हुआ है